मेरे दोस्त किसी ने क्या खूब कहा है कि ब्रांडेड कपड़े तो मार्केट में मिल जाएंगे, लेकिन ब्रांड बनने का ख्याल वो बाजार में नहीं बिकता। ठीक इसी प्रकार इस वीडियो में बात करने वाला हूं एक ऐसे यूट्यूबर के बारे में जिसके हाथ से army की नौकरी जा चुकी थी। डिप्रेशन से उसके बॉडी का एक अंग काम करना बंद कर दिया था और हॉस्पिटल के बेड से उसने YouTube start किया और आज एक सफल यूट्यूबर है। इनकी जिंदगी से, इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीख सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आपसे एक ही निवेदन है कि चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरे दोस्त कहते हैं ना कि आपने जो सोचा वो दुनिया को मंजूर नहीं होगा और सच वही होगा जो खुदा को मंजूर होगा। नाम है इनका अभिषेक गोस्वामी। इनके चैनल का नाम है संत मत दर्शन और दूसरे चैनल का नाम है अभिषेक गोस्वामी ब्लॉग। इन दोनों चैनल के पीछे खतरनाक कहानी है। कहानी यह है कि बिहार के गोपालगंज में अभिषेक गोस्वामी का जन्म हुआ। अब बचपन से ही कुछ करने की चाह थी, इसलिए +2 के बाद इन्होंने army ज्वाइन करने का निर्णय लिया। अब army को ज्वाइन कर लिया, इनका सिलेक्शन हो गया, लेकिन कुछ समय बाद इन्होंने सोचा कि मुझे अपनी पढ़ाई कंप्लीट करनी चाहिए, इसलिए इन्होंने army को छोड़ने का निर्णय लिया और जैसे तैसे करके 4 साल इन्होंने army में बिताया। उसके बाद army की नौकरी से रिजाइन देके ये घर चले आए। मेरे दोस्त कभी कभी हमारे साथ भी ऐसा होता है कि एक ही निर्णय से लगता है पूरी जिंदगी बना लिया और वही एक ही निर्णय से लगता है पैर पे कुल्हाड़ी मार लिया। अब ठीक यही कहानी इनके साथ भी हुआ। ये जब घर आए, इन्होंने ग्रेजुएशन किया, पोस्ट ग्रेजुएशन किया, कई बार गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई किया, लेकिन इस बार कई बार इन्हें रिजेक्शन मिले, एक के बाद एक फेलियर मिलता गया और पोस्ट ग्रेजुएशन में ही इनकी शादी कर दी गई, इनकी एक बेटी भी हो गई। इधर हाथ खाली थे, हाथ में नौकरी नहीं थी, बेरोजगारी थी और दूसरी तरफ परिवार भी बढ़ रहा था। धीरे धीरे डिप्रेशन में जाने लगे। मेरे दोस्त कहते हैं ना कि जितनी बड़ी प्रॉब्लम होगी उतनी ही बड़ी सफलता भी होगी। अब यही चीज इनके साथ भी हुआ। ये डिप्रेशन में जाते जाते इनके बॉडी का एक भाग काम करना बंद कर दिया, इनकी बॉडी पैरालाइज होने लगी। अब यही इनकी टर्निंग पॉइंट थी। ये जब हॉस्पिटल में एडमिट हुए तो हॉस्पिटल में इनके साथ मोबाइल इनका दोस्त बना। अब मोबाइल से लगाव होते वक्त इन्हें YouTube के बारे में पता चला। इन्होंने अपना पहला चैनल बनाया उसी हॉस्पिटल के बेड पे रहते रहते, जिसका नाम रखा जुगाड़ी बाबा। उस जुगाड़ी बाबा चैनल पे इन्होंने पहला वीडियो अपलोड किया कि फेसबुक को कैसे हैक किया जाता है बिना सॉफ्टवेयर के, और पहली ही वीडियो वायरल हो गई, उसमें लोगों का प्यार मिलने लगा, लेकिन YouTube ने वीडियो को डिलीट कर दिया। इसके बाद इन्होंने दूसरा वीडियो अपलोड किया कि व्हाट्सएप को कैसे हैक किया जाए, YouTube ने उसको भी डिलीट कर दिया। अब इन दोनों वीडियो पे अच्छा खासा व्यूज थे। अब 2015 का वो जमाना था जब YouTube पे मोनेटाइज होने के लिए, ऐड आने के लिए 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं थी। जब वीडियो पे व्यूज आए आपकी अर्निंग होने लगती थी। अब इसी तरह जब इनकी वीडियो वायरल हो गई थी दोनों के दोनों वीडियो, तो उस पर $4 से $5 की अर्निंग भी हो गई थी।
अब ये सोचने लगे कि जो 4 से 5 डॉलर अर्निंग हुई है इसे अपने अकाउंट में कैसे लाएं। अब वहीं से इनका YouTube start हुआ, YouTube की जर्नी स्टार्ट किया। धीरे धीरे YouTube के बारे में पता होने लगा। उसके बाद ये वीडियो अपलोड करते गए और चैनल का नाम चेंज करके जुगाड़ी बाबा से संत मत दर्शन रख लिया। उसके बाद घर आए, घर पे आके इन्होंने मेहनत किया और अगस्त 2015 को इनका फर्स्ट पेमेंट आया 40,000 रुपए। वहीं से YouTube start किया। लॉकडाउन में दूसरा चैनल बनाया अभिषेक गोस्वामी ब्लॉग, जिसमें ये रोजगार का कंटेंट देने लगे और देखते ही देखते आज दोनों चैनल से अच्छा खासा पैसे कमाते हैं। अपनी जिंदगी में एक सक्सेस आदमी है। मेरे दोस्त, आपको सीखने की बात यह है कि जिंदगी में कुछ करने के लिए किसी चीज की जरूरत नहीं होती, बस जरूरत होती है एक सपने की, एक चाहत की और एक जुनून की। आपके पास अगर तीनों चीज है ना तो कोई आपका कुछ भी उखाड़ नहीं सकता। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब मारो, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।